नमस्कार आप देख रहें कैपिटल टीवी उत्तर प्रदेश और मैं हूँ आपके साथ आर्जु दुबे जिस वक्त मुख्य मंत्री योगी अधितनाथ ने हिंदू युववानी को भंक करने का फैसला लिया उस वक्त हर कोई अचंबे में था कैसे कैसे हो गया जिस संगठन के दम पर मुख्य मंत्री योगी अधितनाथ कुरसी तक पहुंचे आखिर उसे खतम कैसे कर सकते हैं क्या योगी मतलब ही हो गए हैं या फिर बीजेपी को हुंदू युवावानी के काम करने का तरीका पसंद नहीं आया आखिर क्या है इसके पीछे की कहानी देखें इस रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश की सत्ता में दोबारा कावीज होने के तीन महिने में सीम योगी आदित्यनाथ ने अपने संगठन हिंदू युवावानी को पूरी तरीके से भंग करने का फैसला किया जबकि राज्य में सीम बनने के बाद उन्होंने इस संगठन को निश्क्रिये किया था और सभी संगठनात्मक इकाईयों को भंग कर दिया था रिपोर्ट के मुताबिक 2024 के चुनाव से पहले संगठन का पूर्ण गठन किया जाने की पूरी संभावना है और ये भी हो सकता है कि हिंदू युवावानी नए नाम के साथ सामने आए ये भी कहा जा रहा है कि इस नए संगठन में सियम योगी आदितनात्मक की सामने से कोई भूमिका नहीं होगी असल में राज्ये के पुर्वांचल में हिंदू हितों की रक्षा के लिए 2002 में हिंदू युववावानी का गठन किया था इसका गठन योगी आदितेनाथ ने किया था और उसके बाद लगातार ये संगठन सुर्ख्यों में रहा पुर्वांचल के हर जिले में युवा वहानी का मजबूत संगठन खड़ा हो गया था लेकिन 2017 के विधान सभाचुनाफ के बाद इस संगठन को योगी आदितेनाथ ने खतम कर दिया था कहा जाता है कि बीजेपी नेतुरत ने उन्हें सियम बनाने के लिए इन संगठन को समाप्त करने की शर्त रखी थी जिसके बाद इस संगठन को पूरी तरीके से निश्क्रिये कर दिया गया था हिंदू युवा वहानी के खतम होने के बाद अब इसे दूसरे नाम पर संचालित किया जा सकता है इसको लेकर कहा जा रहा है कि इसकी सदसिता के नियम काफी सक्त होंगे और इसमें ताकतवर युवाओं को जोड़ा जाएगा क्योंकि राजे में योगी अधितेनाथ की सरकार बनने के बाद कई संगठन बन गए है जिसका हिंदू युवा वहानी के साथ मिलतल जुलता नाम है ये भी काज वारा है कि संगठन के लोग लाठी लेकर चलेंगे और इसका मकसद हिंदू हितो को रक्षा करना होगा मीडिया रिपोर्ट के मुताबेक नए संगठन के लिए नए नियम तयार किये जा रहे है और एक नई कोर के लिए पद अधिकारियों की नियुक्ति की जाएगी बीजेपी के पूर विधायक और हिंदू युवा वहानी के पूर प्रदेश प्रभारी रागवेंर सिंग ने बताया कि युवा वहानी को भंग कर दिया है क्योंकि पिछले पांच बर्षों में सम्मान नामों वाले कई अन्य संगठन सामने आये थे हाला कि ये भी कहा जा रहा है कि इसके लिए बीजेपी अलकमान ने अपनी सहमती दे दी है जबकि बीजेपी अलकमान की सिफारिश पर ही 2017 में युवा वहानी को एक तरीके से निश्क्रिये कर दिया गया था अगर देखे योगी अधित्यनाथ को हिंदू फायर ब्रैंड नेता के तौर पर संस्थापित करने के लिए हिंदू युवा वहानी की एहम भूमिका रही योगी अधित्यनाथ ने 2002 में हिंदू युवा वहानी की संस्थापना की और 2017 के चुनाफ के बाद योगी अदित्यनाथ की CM कापत सम्हालने के बाद ही संगठन को निश्क्रिय कर दिया था लेकिन अब उमीद जताई जा रही है कि जल्दी हिंदू योवानी के एक नए तेवर और क्लेवर जनता के सामने जरूर आएगा जो एक खास मकसद और तरीके से काम करेगी फिलाल के लिए इस खबर में बस इतना ही जुड़े रहिए क्यापिटल टीवी उत्तरप्रदेश के साथ नमस्कार